दोस्तों, avi mak education में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम मोस्ट I am P सौ क्वेश्चन देखेंगे, जैसे कि घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से होता है। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? अग्नाशय करती है। डूरंड कप का संबंध किस खेल से है? फुटबॉल से है। भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध है। संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है? बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। चीन की मुद्रा कौन सी है? तो युआन है चीन की मुद्रा। रेड क्रॉस के संस्थापक कौन है? Henry Dunant. Haemoglobin की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? एनीमिया है। भारत कोकिला कौन कहलाती है? सरोजिनी नायडू कहलाती है। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवानी शुरू की थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू किया था और इसका काम जो है वो ख़त्म इल्तुतमिश ने किया था। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? मदन मोहन मालवीय थे। अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? चाणक्य यानी कि कौटिल्य और विष्णुगुप्त भी इसका नाम है। विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? कन्याकुमारी में। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? काठमांडू में स्थित है, जो कि नेपाल में है और नेपाल की राजधानी है काठमांडू। दक्षेस के कितने देश सदस्य है? आठ देश सदस्य है, जिसमें भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान शामिल है। भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर है। विश्व में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? भारत में होता है। ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? शेरशाह सूरी ने बनवाया था। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? स्कर्वी रोग होता है। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता है? विटामिन सी नहीं होता है। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स होते हैं। आगे देखते हैं, किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता है? विटामिन के। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? बांझपन होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल। वसा में घुलनशील विटामिन कौन से है? ए और ई है। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? एन ए सी एल है। हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड, जिसको एन टू ओ कहते हैं। धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम कार्बोनेट है।
पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो तांबा और जस्ता का मिश्रण है पीतल। कैल्सीफेरोल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? विटामिन डी का। नेत्रदान में नेत्र के किस भाग का दान किया जाता है? कॉर्निया का किया जाता है। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? विटामिन बी ट्वेल्व में होता है कोबाल्ट। कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग से होता है? अस्थि मज्जा से होता है, जिसे इंग्लिश में बोन मैरो कहते हैं। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस फरवरी को। ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी क्या कहलाती है? रोम कहलाती है। रीड ओनली मेमोरी रोम का फुल फॉर्म होगा। किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी? तो उन्नीस सौ सात के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का ये जो है विभाजन हुआ था। तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? राजा राजा प्रथम चोल ने बनवाया था। मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? अमरकोट के दुर्ग में हुआ था। वर्ष दो हज़ार चौदह का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ? ब्राजील में हुआ था। वर्ष दो हज़ार अठारह का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ? रूस में हुआ था। वर्ष दो हज़ार चौदह के कॉमनवेल्थ खेल कहाँ हुए थे? ग्लासगो में हुए थे, जो कि स्कॉटलैंड में है। वर्ष दो हज़ार पंद्रह का क्रिकेट विश्व कप कहाँ हुआ? न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों में हुआ था। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के अध्यक्ष। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावळंकर थे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्राप्त हुआ था? अनुच्छेद तीन सौ सत्तर, जिसको हटा दिया गया है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया है। हैदराबाद किस नदी पर बसा है? मूसी नदी पर बसा हुआ है। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? मैक्सिक मैक्सिको है। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? वेटिकन सिटी है। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? है ना, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है।
भारत के संघीय क्षेत्र दादरा और नगर हवेली की राजधानी कौन सी है? तो सिलवासा थी। उसके बाद दीव दमन दादरा और नगर हवेली को जोड़ दिया गया, अभी एक कर दिया गया। उसके बाद दमन इसकी राजधानी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस बाईस अप्रैल को मनाया जाता है पृथ्वी दिवस। फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में है। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में नवनिर्मित राष्ट्र दक्षिणी सूडान की राजधानी कौन सी है? जुबा है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होते हैं। जो नीति आयोग है उनके अध्यक्ष प्रधानमंत्री रहते हैं। आईने अकबरी का लेखक कौन था? अबुल फजल। हॉपमैन कप किस खेल से संबंधित है? टेनिस से संबंधित है। देशबंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं? चितरंजन दास। अशोक चक्र में कितनी तिलियां होती है? चौबीस तिलियां होती है। भारत में सबसे पहली फिल्म कौन सी बनी? राजा हरिश्चंद्र बनी थी। सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपीज है, जो कि कान में पाई जाती है। सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर है, जिसको जांघ की हड्डी कहते हैं। मानव शरीर में कितनी पेशियां है? सिक्स थर्टी नाइन पेशियां है, छः सौ उनचालीस। लाल रक्त कणिका यानी R B C red blood cells का जीवन काल कितना होता है? एक सौ बीस दिन होता है। जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की क्रिया को क्या कहते हैं? जस्तीकरण या गैल्वेनीकरण कहते हैं, या फिर उसको गैल्वेनाइजेशन भी कहते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? यकृत है। भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? डिगबोई, जो कि असम राज्य में है। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? विज्ञान के क्षेत्र के लिए दिया जाता है। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? कुली कुतुब शाह ने करवाया था। कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहां पारित किया गया था? सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पारित किया गया था। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? दूध से है। <clears throat> भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? फेरी क्वीन है। भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई थी? चीनी आक्रमण के समय छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश है। भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन कासिम था। सत्रह सात सौ बारह ईसा में इन्होंने आक्रमण किया था।
सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया वो कौन था? मेगस्थनीज था और इंडिका नाम की पुस्तक इन्होंने लिखी है। श्रीलंका का पुराना नाम क्या है? सिलोन है। विटामिन की खोज किसने की? फंक ने की। स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु होती है? आयरन, क्रोमियम और निकल की मिश्र धातु होती है। कांसा किसकी मिश्र धातु होती है? कॉपर तथा टीन की मिश्र धातु होती है। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व हिंदू धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया था? अठारह सौ तिरानवे में संबोधित किया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? इक्कीस जून को होता है। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था। साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठीचार्ज से किस नेता की मृत्यु हो गई थी? लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? सिद्धार्थ है। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है? ऋग्वेद में है। मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? छोटी आंत में होती है। आनुवांशिकता के नियमों का प्रतिपादन किसने किया? ग्रेगोर मेंडल ने किया था। मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया था? तांबा का प्रयोग किया गया था। बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? पृष्ठीय तनाव पर कार्य करता है। रेशम के कीड़े किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? सहतूत की कोमल पत्तियों पर। राजस्थान में खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है। पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो सबसे नज़दीक है शुक्र। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने सौ क्वेश्चन देखे, आगे के क्वेश्चन जो है वो अगले पार्ट में देखेंगे। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो सब्सक्राइब करें और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस करें ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, आप चैनल के नाम पे क्लिक करके वीडियोज़ में जाकर सारे वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरी टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दी हुई है, वहाँ पे जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे आपको daily newspaper, daily current affair, most time P D F और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहेगी। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.